दोस्तों, यदि आपका bank account bank of Baroda में है तो bank of baroda की तरफ से bank of baroda के mobile banking app BOB world में नया अपडेट जारी किया गया है। अब आप लोग bank of baroda के मोबाइल बैंकिंग ऐप के माध्यम से NFC supported digital watch के लिए ऑर्डर कर सकते हैं। तो आज की इस वीडियो में आपको हम कंप्लीट प्रोसेस दिखाने वाले हैं। आप लोग वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा, साथ ही लाइक करना मत भूलिएगा। दोस्तों, सबसे पहले आपको bank of baroda के mobile banking app BOB world को अपडेट कर लेना है। हमने अपडेट कर लिया, चलिए ओपन पर क्लिक करके ओपन कर लेते हैं। अब इसमें आपको लॉगिन कर लेना है। अब दोस्तों यहाँ पर देखिए अपडेट करने के बाद नया ऑप्शन जोड़ा गया है wearable device, आप इस पर क्लिक कर लीजिए। अब दोस्तों यहाँ पर देखिए बताया गया है कि wearable device क्या है। तो दोस्तों यहाँ पर wearable device एक स्मार्ट वॉच है, एक स्मार्ट घड़ी है, जिसके माध्यम से आप लोग PoS मशीन पर पेमेंट कर सकते हैं। अब आपको पेमेंट करने के लिए अलग से एटीएम कार्ड रखने की ज़रूरत नहीं है, आप लोग स्मार्ट वॉच के माध्यम से ही पेमेंट कर पाएंगे। चलिए इसके बाद गेट स्टार्टेड पे क्लिक करेंगे। अब दोस्तों देख सकते हैं परचेज करने पर आपको इस तरह का wearable device यानी कि स्मार्ट वॉच देखने को मिलने वाला है। यहाँ पर देख सकते हैं लिखा है quick way of making payments. अब आपको PoS मशीन पर पेमेंट करने के लिए एटीएम कार्ड रखने की ज़रूरत नहीं है। आप यदि यह स्मार्ट वॉच परचेज करते हैं यहाँ से, तो फिर आप यह स्मार्ट वॉच के माध्यम से PoS मशीन पर पेमेंट कर सकते हैं। आप लोग दुकान पर, इसके अलावा पेट्रोल पंप पर इस तरह का PoS मशीन देखे होंगे, तो आप इस PoS मशीन पर इस स्मार्ट वॉच के माध्यम से पेमेंट कर सकते हैं। दोस्तों आप जो यह स्मार्ट वॉच यहाँ से परचेज करेंगे, यह स्मार्ट वॉच आपके बैंक अकाउंट के साथ लिंक रहेगा और आप इस स्मार्ट वॉच के माध्यम से PoS मशीन पर पेमेंट कर पाएंगे। अब यहाँ पर काफ़ी सारे लोगों के मन में सवाल होगा कि यह स्मार्ट वॉच मान लीजिए खो जाता है, चोरी हो जाता है, तो फिर हमारे अकाउंट से पैसा कट जाएगा। तो दोस्तों यहाँ पर बता दें कि यह स्मार्ट वॉच आपके बैंक अकाउंट के साथ लिंक रहेगा। यदि यह स्मार्ट वॉच खो जाता है, चोरी हो जाता है, तो आप इस स्मार्ट वॉच को bank of baroda के मोबाइल बैंकिंग ऐप के माध्यम से परमानेंट रूप से ब्लॉक कर सकते हैं या फिर टेम्प्रोरी रूप से ब्लॉक कर सकते हैं। तो आपको चिंता करने की ज़रूरत नहीं है। देखिए दोस्तों, आप यहाँ पर जो मोबाइल बैंकिंग ऐप के माध्यम से स्मार्ट वॉच परचेज करेंगे, आपको इसी तरह का स्मार्ट वॉच देखने को मिलेगा और आप इस स्मार्ट वॉच के माध्यम से PoS मशीन पर पेमेंट कर पाएंगे। आपको एटीएम कार्ड रखने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। अब दोस्तों इस स्मार्ट वॉच को परचेज करने के लिए, खरीदने के लिए यहाँ पर देखिए लिखा है परचेज, आप इस पर क्लिक कर लीजिए। अब यहाँ पर देखिए यह स्मार्ट वॉच का डिटेल शो कर रहा है, जैसे कि यह स्मार्ट वॉच goqii कंपनी का है और यहाँ पर goqii second smart V I tel plus model है। आप इस स्मार्ट वॉच के माध्यम से बिना पिन के यानी कि बिना ओटीपी के पाँच हज़ार रुपये तक पेमेंट कर सकते हैं। इसके अलावा इस smartwatch के माध्यम से आप लोग एक दिन में मैक्सिमम पाँच बार पेमेंट कर पाएंगे। इस smartwatch के माध्यम से आप लोग कैश विड्रॉल नहीं कर सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पर देखिए आपका नाम, इसके अलावा आपके बैंक अकाउंट में जो भी एड्रेस लिखा है वह एड्रेस यहाँ पर शो करेगा, साथ ही आपका मोबाइल नंबर। और यह smartwatch का प्राइस तीन हज़ार चार सौ निन्यानवे रुपये है, यानी कि समझ लीजिए पैंतीस सौ रुपये इस smartwatch का कीमत है। यदि आप यह smartwatch order करते हैं, परचेज करते हैं तो आपके अकाउंट से पैंतीस सौ रुपये कट होगा। आप यह smartwatch दूसरे एड्रेस पर परचेज नहीं कर सकते हैं। जो भी आपके बैंक अकाउंट में एड्रेस है उसी एड्रेस पर आपको यह smartwatch order करने पर मिलेगा। चलिए इसके बाद यहाँ पर आपको अपना बैंक अकाउंट नंबर सेलेक्ट कर लेना है। यहाँ पर देखिए बैंक अकाउंट नंबर सेलेक्ट करने पर आपके अकाउंट में जो भी बैलेंस होगा यहाँ पर वह शो करेगा। इसके बाद आप इस बॉक्स को टिक कर लेंगे। इसके बाद सबमिट पे क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर देखिए आपको डिटेल्स शो करेगा, जैसे कि यहाँ पर प्रोडक्ट का नाम, इसके अलावा ब्रांड, साथ ही यहाँ पर आपका एड्रेस, मोबाइल नंबर, प्राइस सारा कुछ यहाँ पे शो करेगा। इसके बाद आप यहाँ से कंफर्म पे क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर देखिए आ गया इंटर ट्रांजैक्शन पिन, तो जो भी आपका ट्रांजैक्शन पिन यानी कि टी पिन है वह फिलअप करेंगे। चलिए फिलअप कर देते हैं। ट्रांजैक्शन पिन फिलअप करने के बाद यहाँ पर देखिए आ गया है सक्सेस और यहाँ पर आपका पेमेंट हो चुका है। अब आपके कम्युनिकेशन एड्रेस यानी कि जो भी यहाँ पर एड्रेस शो कर रहा है इस एड्रेस पर आपको यह smartwatch डिलीवर कर दिया जाएगा। इसके अलावा यहाँ पर देखिए लिखा हुआ है this device will be deliver to your registered address within seven to ten working days. तो आपके कम्युनिकेशन एड्रेस यानी कि जो भी आपके बैंक अकाउंट में एड्रेस है उस एड्रेस पर सात से लेकर के दस दिन के अंदर आपको यह smartwatch डिलीवर कर दिया जाएगा, आपको मिल जाएगा। यदि आप इस ट्रांजैक्शन डिटेल को शेयर करना चाहते हैं तो शेयर पे क्लिक कर लेंगे और यहाँ से कोई भी ऐप को सेलेक्ट करके शेयर कर सकते हैं। तो इस तरीका से आप लोग यहाँ पर wearable device order कर सकते हैं। चलिए हम डन पे क्लिक कर लेते हैं। उम्मीद है कि दोस्तों मैंने आपको डिटेल में बता दिया है। आपके मन में कोई सवाल है तो कमेंट करना मत भूलिएगा। फिर मिलते अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय, टेक केयर।